नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। आज 19 जनवरी सुबह के 10 बजे लाइव मार्केट ओपन है, बट कल आलोक इंडस्ट्री का जो Quarter3 का रिजल्ट आया था वो लेट आया था, तो इस वजह से मैं आपको कल अपडेट नहीं दे पाया था। बट मुझे अभी भी मौका इसके अंदर बाय करके आप पैसे से होल्ड रखेंगे तो उसमें अच्छे खासे रिटर्न आपको देखने को मिलेंगे। तो आलोक इंडस्ट्री का प्रोडक्शन क्या है, पहले उसके बारे में बात करते हैं। तो अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए आलोक इंडस्ट्री करती क्या है, आलोक इंडस्ट्री का बेसिकली काम क्या है, ये टेक्सटाइल सेक्टर के लिए इनके खुद के भी प्रोडक्ट बनता है और बाकी टेक्सटाइल का मैन्युफैक्चर करना और टेक्सटाइल रिलेटेड जितना भी सॉल्यूशन चाहिए होता है फैब्रिक को लेके, ठीक है, प्लेट में कॉटन ब्लेंड यार्न एम्ब्रॉयडरी, ठीक है, गारमेंट वर्क, इस तरह का होम टेक्सटाइल के इस तरह का प्रोडक्शन का इनका काम है। मोटा मोटा पॉलिस्टर के अंदर भी है, टेक्सटाइल को ऑफरिंग भी करती है। तो बेसिकली मेन रीजन मेन समझेंगे आलोक इंडस्ट्री किस सेक्टर में, बेसिकली टेक्सटाइल सेक्टर में है, ठीक है ना। कॉटन ब्लेंडेड यार्न करना, ठीक है, फैब्रिक का काम करना, इन चीज़ों में है। और जो जो आप देखेंगे छोटे मोटे जो प्रोडक्ट होते हैं, यानी कि जैसे स्टैचू होते हैं, वो उन चीज़ का मैन्युफैक्चर करना, ठीक है ना, जो भी प्रोडक्शन का हमें ज़रूरत होती है टेक्सटाइल सेक्टर के लिए, यानी क्लोथिंग के लिए, यानी पब्लिसिटी के लिए भी, वो चीज़ का भी काम ये लोग कंपनी करती है। अब इसका Quarter3 का रिजल्ट कैसा रहा उसके बारे में बात करते हैं, तो चलिए चलते हैं। तो देखिए इसका Quarter3 का रिजल्ट कल ही आया था, ये Nse Bse दोनों पे आलोक इंडस्ट्री लिमिटेड। तो इसका रिजल्ट जो निकल के आया था कल शाम को छः चालीस पर आउटकम हुआ था, बट शाम रात के नौ बजे तक पूरी अपडेट हुई थी। अभी मॉर्निंग में पूरी अपडेशन हमारे को मिली है। तो इसका Quarter3 का रिजल्ट कैसा रहा वो समझते हैं, उसके बारे में बात करते हैं। तो अगर अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए इनका जो Quarter3 का रिजल्ट आया है, इनकी इनकम जो आई है वो आई है लैक्स के करोड़ के अंदर आई है, ये देखिए। अब चलते हैं इसके अंदर कैसे इसका रिजल्ट रहा, पहले इसका मार्केट कैप समझते हैं इसका। तो अब इसका मार्केट कैप हो गया है पंद्रह हज़ार नौ सौ तिरसठ करोड़ रुपए का, पंद्रह हज़ार नौ सौ तिरसठ करोड़ रुपए का स्टॉक। आर ओ सी इसका माइनस में अभी भी minus zero point sixty three percent और बुक वैल्यू इसकी माइनस में छत्तीस रुपये, डिविडेंड कंपनी नहीं देती, फेस वैल्यू इसकी एक रुपये की है। अब देखिए कंपनी ने क्या करा, कंपनी ने क्वार्टर क्वार्टर वाइज रिजल्ट अच्छा दिया है अभी तक। तो ये देखिए इनकी टोटल दिसंबर में इनकी सेल जो हुई है, टोटल इस क्वार्टर में सेल जो हुई है, इनकी सेल हुई है दो हज़ार एक सौ उनतीस करोड़ रुपए की इनकी सेल हुई है इस क्वार्टर में, और इनका एक्सपेंस हुआ है एक हज़ार नौ सौ बत्तीस करोड़ रुपए का। इनको ऑपरेशन प्रॉफिट आया एक सौ सत्तानवे करोड़ रुपए का और नेट प्रॉफिट इनको आया माइनस में माइनस जीरो जीरो नौ। तो अब देखेंगे इसके अंदर और क्या, इसका ईपीएस अभी बिल्कुल डाउन जीरो जीरो इक्वल हुआ, इक्कीस ईपीएस में कोई बढ़त घड़त बढ़त या बढ़त या गिरावट देखने को नहीं मिली है। अब देखिए इसके अंदर देखिए लास्ट क्वार्टर की बात करेंगे, लास्ट क्वार्टर का इनकी सेल थी एक हज़ार नौ सौ चार करोड़ की, वो बढ़ के हुई है दो हज़ार एक सौ उनतीस करोड़। ये क्वार्टर क्वार्टर वाइज सेल में इजाफा देखने को मिल रहा है। और प्रॉफिट में भी ऑपरेशन प्रॉफिट इनका था एक सौ तेरह लाख का, एक सौ तेरह करोड़ का, बढ़ के हुआ एक सौ सत्तानवे करोड़ रुपए का। तो क्वार्टर क्वार्टर वाइज प्रॉफिट में ग्रोथ देखने को मिली है। और एक चीज़ और देखने को मिली है, इस क्वार्टर में कंपनी ने अपना कर्जा कम किया है। देखिए इनका नेट प्रॉफिट है लास्ट लास्ट क्वार्टर था चौरासी करोड़ का माइनस में, वो माइन घटके हुआ है माइनस में जीरो जीरो नौ, यानी जीरो जीरो नौ लाख का हुआ है। ये बहुत अच्छा इंडिकेशन देखने को मिल रहा है हमारे को के नौ का जो क्वार्टर था पहले चौरासी करोड़ चौरासी करोड़ माइनस में था, वो घट के हुआ जीरो जीरो नौ लाख में। तो ये बहुत अच्छा इंडिकेशन है, कंपनी ने प्रॉफिट में गई है, यानी कि प्रॉफिट में आने के बाद कंपनी ने सीधा सीधा अपना कर्जा कम कर लिया। तो ये अच्छा इंडिकेशन देखने को हमारे को मिला। अब चलते ईयर ईयर वाइज देखेंगे तो लास्ट ईयर सेल थी एक हज़ार दो सौ एक करोड़ की, वो बढ़ के हुई है दो, यानी सेल में डबल ग्रोथ देखने को मिली है, फिफ्टी परसेंट अबव देखने को मिल रहा है। देखिए एक हज़ार दो सौ एक करोड़ से बढ़ के दो हज़ार एक सौ उनतीस करोड़, तो सेल में अच्छा खासा इजाफा देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट में भी ऑपरेशन प्रॉफिट एक सौ छत्तीस करोड़ से बढ़ के एक सौ सत्तानवे करोड़ देखने को मिल रहा है। और प्रॉफिट था इनका माइनस में जीरो जीरो माइनस में पैंतीस करोड़, वो घटके हुआ माइनस में जीरो जीरो नाइन, तो प्रॉफिट भी नेट प्रॉफिट में भी बड़ा देखने को मिल रही है। और ईपीएस इनका था उस टाइम पे जीरो जीरो माइनस जीरो जीरो सत्रह सात, वो घटके हुआ जीरो जीरो। तो मॉरल द स्टोरी ये है कि इस क्वार्टर का जो रिजल्ट आया वो अल्टीमेट देखने को मिल रहा है। कंपनी कर्जे से प्रॉफिट में आई, मुनाफे से घाटे से मुनाफे में आई है कंपनी, और कंपनी ने सेल में ग्रोथ देखने को मिली आपको, यानी कि लास्ट इस यानी कि 2021 का जो Quarter3 का रिजल्ट आ रहा है, यानी अभी तक का फाइनल से ईयर 22 और 21 के अंदर जो इसकी रिजल्ट की जो आउटकम निकल के आया, सेल्स में इजाफा देखने को मिला है, यानी कि 2000 करोड़ का इजाफा टोटल सेल एक ही बार में देखने को मिली इस क्वार्टर के अंदर। तो सेल में काफ़ी अच्छा इजाफा, सेल का इजाफा देखने को मिला है। कंपनी ने अपना कर्जा कम किया, कंपनी अपने घाटे से प्रॉफिट में आ गए। तो इसमें इसमें शेयर के अंदर तेजी देखने को मिल रही होगी आज के दिन में, और कितनी तेजी जाएगी उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे चले चलते हैं इसके अंदर इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं। अभी अगर अपडेट हो गई तो देखिए दिसंबर क्वार्टर के अंदर शेयर होल्डिंग में भी इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। प्रमोटर की होल्डिंग सेम है, सितंबर के अंदर पचहत्तर परसेंट थी तो दिसंबर में पचहत्तर परसेंट है। और एफ I S की होल्डिंग वन पॉइंट थर्टी नाइन थी, वो बढ़ के हुए वन पॉइंट पैंतालीस, तो एफ I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। और डी I S ने भी अपनी होल्डिंग बढ़ाई है जीरो पॉइंट तिहत्तर से बढ़ के जीरो पॉइंट चौहत्तर, तो डी I S ने भी अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। पब्लिक की होल्डिंग थोड़ी गिरावट हुई है, बाकी F I S F D I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई, ये भी अच्छा इंडिकेशन हमारे को देखने को मिल रहा है इसके Quarter3 रिजल्ट के अंदर। देखिए रिजल्ट काफ़ी अच्छा है, और टेक्सटाइल को लेके पीएलआई स्कीम को लेके जो सपोर्ट मिलने वाला गवर्नमेंट की तरफ से जब बजट आएगा तो उसमें भी अलग टेरिटरी में शेयर अलग मूवमेंट जाने वाला है। अब चलते हैं शेयर के अंदर आज के दिन में क्या ट्रेडिंग सेंस चल रहा है वो देखते हैं। तो देखिए इसका जो ट्रेडिंग चल रहा है आज के दिन में वो समझते हैं।
तो यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे आज ये अपना 52 हाई के आसपास जाने को तैयार बैठा हुआ है। ये देखिए कंपनी कब से उन्नीस सौ छियासी से आज ये पाँच परसेंट की तेज़ी के साथ ट्रेड कर रहा है अभी की डेट में ये। तो यहाँ से तेज़ी दिखाने को दमखम को रखता है ये। तो हमें क्या करना है, यहाँ से ये देखिए बत्तीस रुपये पर ओपन हुआ है, बत्तीस सौ पाँच पच्चीस पैसे पे हाई मारा है इसने तैंतीस रुपये पैंसठ पैसे का, लो मारा है इसने तीस रुपये पचासी पैसे का। इसका फिफ्टी टू हाई है पैंतीस रुपये अस्सी पैसे का, फिफ्टी टू लो है अट्ठारह रुपये सत्रह पैसे का। तो पाँच दिन के अंदर तक इसने हमारे को प्लस में सोलह परसेंट रिटर्न दिया, वन मंथ के अंदर उनचास परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, सिक्स मंथ के अंदर इक्कीस परसेंट और ईयर टू डेट के अंदर तो उनतीस परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। तो रिजल्ट काफ़ी अच्छा दे रहा है कंपनी, ईयर ईयर रिजल्ट काफ़ी अच्छे देखने को मिल रहा है हमारे को। अब चलते हैं इसके इसका चार्ट पे देखते हैं, चार्ट पे क्या इंडिकेशन देखने को हमारे को मिल रहे हैं। तो देखिए एक तरह का टेरिटरी के अंदर शेयर था, यानी कि इकतीस रुपये के आसपास काफ़ी लेवल्स, यानी इकतीस रुपये में शेयर, यानी कि यानी फाइव मंथ्स के हाईएस्ट को ब्रेक करके शेयर अप ट्रेंड में जा रहा है। और देखिए यहाँ पे डेली चार्ट पे एक अच्छा खासा इंडिकेशन दिख रहा है, अच्छी खासी टेरिटरी में जा रहा है शेयर और अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल रहा है। तो यहाँ से भी आप शेयर में अप ट्रेंडिंग देखने को मिलेगा। और ये देखिए रिजल्ट से पहले भी मूवमेंट बनता है, रिजल्ट के बाद भी इसमें मूवमेंट बनेगा। अगर आपको मिलता है गिरावट में तो तीस रुपये के स्टॉप लॉस से अभी भी इसमें बाय कर सकते हैं आप। तो अप ट्रेंडिंग का मूव अभी भी इसमें है। जो हडल था इसका, यानी इकतीस रुपये तीस रुपये के आसपास, इकतीस के आसपास, ये देख सकते हैं आप, इकतीस के आसपास वो हडल तोड़ के उसके आप ही ट्रेड कर रहा है शेयर। तो अब इसमें घबराने की बात नहीं, थोड़ा वीकली चार्ट पर चलते हैं। और डेली चार्ट पर R S I M S C D दोनों अप ट्रेंडिंग चल रहा है, ऐसा कोई गिरावट की इंडिकेशन नहीं दिख रहा है हमारे को। और रिजल्ट का इंपैक्ट भी इसमें देखने को मिल रहा है हमारे को। देखिए यहाँ पे जो अब ये अपना फिफ्टी टू हाई तोड़ेगा, यहाँ साठ रुपये तक के लेवल, ये देखिए इस टेरिटरी के अंदर शेयर था, अब देखिए पूरे मूवमेंट की तरफ जा रहा है और अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ इसमें लेवल देखने को मिल रहे हैं। तो जल्दी इसमें मेरा पहला टारगेट है इसके अंदर चालीस रुपये का और पैंतालीस रुपये तक इसमें कोई भी अब अप डाउन देखने को नहीं मिलेगा पैंतालीस रुपये तक इसके अंदर। अगर आपके पास अभी भी है तो इसे होल्ड रखिए और न्यू फ्रेश बाइंग करिए, तीस रुपये का स्टॉप लॉस से बाय करिए और इसमें अप ट्रेंडिंग और देखने को मिलेगा बजट से पहले पहले, बजट के बाद भी तो पैंतालीस से लेकर पचास तक के लेवल ईजी दिखा देगा आपको। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.